तो जो साइकिल थ्री है बीजीएमआई प्लेयर्स के लिए काफ़ी एक मनहूस साइकिल रहा, क्योंकि इसी साइकिल के अंदर बीजीएमआई इंडिया के अंदर बैन हुआ है एंड ऑलमोस्ट पाँच महीने से हम लोग बीजीएमआई को बिना कोई रॉयल पास के खेल रहे हैं। पर इसके बाद जो नेक्स्ट साइकिल आने वाला है cycle 4, चाहे वो पबजी मोबाइल के अंदर ही आए, पर बीजीएमआई अगर अनबैन होता है इंडिया के अंदर तो ये cycle 4 आपको बीजीएमआई के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो cycle 4 का रिवॉर्ड क्या रहने वाला है, जो कि मिथिक रिवॉर्ड हमें मिलता है बिल्कुल फ्री में, पर इस बार का जो रिवॉर्ड है उसको देख कर आपने सोची नहीं होगी कि पबजी वाले हमें ऐसा रिवॉर्ड्स देने वाला है, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो देखते रहो वीडियो के अंदर, इस वीडियो के अंदर हम लोग सारे के सारे रिवॉर्ड्स देखने वाले हैं। बाकी डेली में बीजीएमआई का तो अनबैन नहीं कर सकता, पर जो भी मुझे न्यूज़ मिलता है उसके साथ मैं वीडियोस बनाते रहता हूँ एक दिन गैप गैप में अभी फिलहाल, पर रेगुलर कंटेंट आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। कुछ नया भी मैं ट्राई कर रहा हूँ तो उसके बारे में भी आपको अपकमिंग डेज के अंदर पता लग जाएगा। तो तब तक आप वीडियो को लाइक करो एंड इस वीडियो के अंदर सबसे पहले देखते हैं साइकिल रिवॉर्ड्स।
चलो भाई।
तो साइकिल थ्री के रिवॉर्ड्स अभी तक आपने कलेक्ट कर लिए होंगे, मैंने सारे के सारे रिवॉर्ड कलेक्ट कर लिए क्योंकि मैंने तीनों सीजन लगातार एस में गया हूँ तो सारे रिवॉर्ड्स मुझे मिल गए। तो अगर आप एक सीजन गैप दे देते हो तो थोड़ा ज़्यादा आपको रैंक पुश करना पड़ता है और कुछ नहीं, तो आपको रिवॉर्ड्स मिल जाएंगे, ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा। तो अगर आप cycle 4 के अंदर डायमंड टीयर तीनों सीजन रीच करते हो, मतलब cycle 4 सीजन 10 के अंदर रीच करते हो, उसके बाद 11 एंड 12, तो आपको मिलने वाला है ये वाला हेड गियर। एंड भाई देखो ये मिथिक हेड गियर होने वाला है। एंड और क्या चाहिए पबजी मोबाइल से, आप और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो कि फ्री में आपको ऐसे रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं। तो भाई अलग ही लेवल का एक हेड गियर आपको मिलने वाला है एंड कितना खतरनाक लग रहा है भाई, अच्छा खासा आउटफिट का एक हेड गियर आप कह सकते हो, जो कि आपको साइकिल रिवॉर्ड के अंदर बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है।
नहीं, मैं नहीं मानता।
तो हाँ, आपको मानना पड़ेगा कि पबजी वाले अभी चीज़ें हमें दे रहे हैं, एक तरीके से कह सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ देखने वाले हो उसको देख के तो भाई आप मतलब चौंक ही जाओगे पूरा का पूरा, क्योंकि आपको क्राउन टीयर के अंदर जो मिलने वाला है, मतलब तीनों सीजन अगर आप लगातार क्राउन के अंदर जाते हो तो ओवरऑल ये वाला सेट आपको मिल जाएगा। एंड देख सकते हो भाई कितना खतरनाक सेट है, मुझे तो काफ़ी ओपी लगा है। एंड इस बार का भी साइकिल रिवॉर्ड काफ़ी बढ़िया था, पर ये और थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया कह सकते हो, मुझे तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये देखने में। तो बताना कमेंट के अंदर कि कैसा लगा आपको ये आउटफिट, ओवरऑल हेडगियर के साथ काफ़ी खतरनाक लग रहा है। एंड नेक्स्ट आइटम को देख के तो भाई आप चौंकने वाले हो, क्योंकि अगर आप तीनों सीजन लगातार एस के अंदर चले जाते हो तो जो होवरबोर्ड हमें मिलता है, इस बार तो नॉर्मल सा मिला है, इसके पहले बार भी नॉर्मल सा ही मिला था, पर इस बार जो होवरबोर्ड आपको मिलने वाला है भाई क्या ही होवरबोर्ड है, कह सकते हो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक थीम के साथ ये होवरबोर्ड हमें मिलने वाला है। एंड कितना खतरनाक लग रहा है ये देखने में। एंड अच्छा खासा जो होवरबोर्ड आते हैं लाइक अल्टीमेट सूट के अंदर हो गया या फिर कह सकते हो एक सूट के अंदर हो गया, उसको भी ये टक्कर दे रहा है, तो मुझे तो काफ़ी खतरनाक लगा है। तो भाई ये सारे के सारे MYTHIC REWARDS आपको मिलने वाला है cycle 4 के अंदर। तो बताना कमेंट के अंदर आपको इस बार का साइकिल रिवॉर्ड कैसा लगा। तो तीनों सीजन मिला के एक साइकिल होता है एंड एक सीजन रहता है 2 महीने तक, तो ऑलमोस्ट 6 महीने तक कह सकते हो cycle 4 रहने वाला है। एंड जनवरी मंथ के अंदर आपको cycle 4 देखने को मिलेगा, तो ऑलमोस्ट कह सकते हो जून तक रहने वाला है cycle 4। एंड सूत्रों के हवाले जितना पता चल रहा है, जितना भी रूमर्स हमें देखने को मिल रहा है, जनवरी या फिर फरवरी के अंदर हमें गेम देखने को मिल जाएगा बीजीएमआई इंडिया के अंदर। एंड अगर मार्च भी होता है तब भी आपको cycle 4 कंटिन्यू होता हुआ देखने को मिलेगा।
तो ऑलमोस्ट 80% चांस है कि bgmi प्लेयर्स को ये रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं, तो थोड़ा बहुत आप खुश हो सकते हो bgmi प्लेयर्स। एंड अभी आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। एंड जैसे कि साइकिल 1 खत्म हो चुका है, साइकिल 2 खत्म हो चुका है, अभी साइकिल 3 भी खत्म होने वाला है। तो bgmi टीम या क्राफ्टन को अभी चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पर न्यू साइकिल लाना पड़ेगा, तभी गेम मैकेनिक्स जो सही तरीके से वर्क करने वाला है। तो अगर cycle 4 आ जाता है तो उसके अंदर हमें रिवॉर्ड्स भी देखने को मिलेंगे। तो थोड़ा बहुत छोटा मोटा अपडेट के साथ आपको cycle 4 इन गेम के अंदर देखने को मिल सकता है। एंड उससे पहले अगर आप गेम आ ही जाता है, मतलब जनवरी के अंदर अगर गेम आ जाता है तो नया साइकिल ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। मान लो अगर थोड़ा डिले होता है तो आपको न्यू साइकिल ज़रूर देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता है तो साइकिल 3 को तो दोबारा से ये लोग कंटिन्यू नहीं करने वाले। जनवरी मंथ के अंदर नया साइकिल भी आ रहा है, नया सीजन भी आपको देखने को मिलेगा एंड साथ ही साथ month 19 का रॉयल पास भी आपको देखने को मिलेगा। तो अभी सारे लीक्स तो सामने नहीं आए हैं, पर month 19 का जो 50 रैंक का आउटफिट है उसका अवतार सामने आ चुका है। तो देख सकते हो काफ़ी खतरनाक सा एक अवतार हमें देखने को मिल रहा है, एक एसासिन टाइप अवतार हमें देखने को मिल रहा है। तो कह सकते हो इसी टाइप के ऊपर आपको आउटफिट देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल सेट का जो थीम है एक एसासिन टाइप थीम आपको देखने को मिलेगा। रेड कलर यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, थोड़ा डार्क ऐश कलर हमें देखने को मिल रहा है एंड थोड़ा येलो स्टोन भी देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल सेट का जो होने वाला है थीम मुझे तो लगता है बढ़िया होने वाला है। तो देखना है बाकी क्या रहता है। तो बताना कमेंट के अंदर फर्स्ट लुक के अंदर आपको कैसा लगा। बाकी month 19 का फ्रेम भी देख सकते हो, कुछ इस टाइप का फ्रेम होने वाला है। एंड इसके बाद आता है मंथ 20, मंथ 20 का देख सकते हो कुछ इस टाइप का अवतार होने वाला है। एंड सेम टू सेम ही कह सकते हो कि एसासिन टाइप हमें अवतार ये भी देखने को मिल रहा है। एंड ये होने वाला है मंथ 20 का 50 रैंक का आउटफिट। तो दोनों में से सबसे बढ़िया अभी फिलहाल आपको फर्स्ट लुक के अंदर कौन सा लग रहा है कमेंट के अंदर बताना। एंड इन फ्यूचर आपको और भी लीक्स देखने को मिलेंगे तब मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। बाकी अब मंथ 20 का आप अवतार फ्रेम देख सकते हो। तो फिलहाल यही कुछ लीक सामने आया था जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। बाकी cycle 4 सीजन 10 के कंफर्म टीयर रिवर्स अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो लेफ्ट साइड के अंदर वीडियो आ रहा है, टैप करके आप चेक कर सकते हो।